हे फैमिली, मैं भावी आप सभी का अपने ही चैनल Bhawna bisht में बहुत बहुत स्वागत है। मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आप लोगों के लिए बिल्कुल न्यू वीडियो के साथ। कैसे हो आप लोग? आई होप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही ज्यादा अच्छी चीज शेयर करने वाली हूँ। हर किसी के घर में बच्चे होते हैं, ऐसे में बच्चों का ध्यान देना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। कभी कभार बच्चे क्या करते हैं, बार बार उल्टी कर देते हैं, बार बार उल्टी करता है बच्चा। ये बच्चों में एक आम समस्या है। ऐसे में क्या करना चाहिए, इन घरेलू इस घरेलू उपाय को अपनाकर आप उल्टी रोक सकते हैं, जो कि मैं बताने वाली हूँ। इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे ना तो बच्चा एकदम से उल्टी करना बंद कर देगा। तो उल्टी करने के कई समस्या हो सकते हैं, जैसे कि खाने को अच्छे से ना पचा पाना, या बुखार आना, या गैस हो जाना, कई समस्या हो सकती है। ऐसे में आप लोगों को घरेलू उपाय करने चाहिए, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है नेचुरल चीजों में। तो, तो आप लोगों को एक मैं आज बहुत ही अच्छी चीज बताने वाली हूँ। अगर बच्चा बार बार उल्टी करता है तो इस चीज को एक बार उन्हें पिला दो, उल्टी एकदम से बंद हो जाएगी। ज्यादा से ज्यादा पांच मिनट में बच्चा उल्टी करना बंद कर देगा। आप घबराए ना बिल्कुल भी, इस उपाय को तुरंत कर ले। तो आइए जान लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक कर देना। फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।
सो फ्रेंड, इसे तैयार करने के लिए मैं आप लोगों को बहुत ही सरल और आसान तरीका बताने जा रही हूँ।
तो आइए देख लेते हैं।
सबसे पहले एक अदरक लेना है। अदरक को हमें अच्छे से दो से तीन बार वॉश कर लेना है। जैसे आपने वॉश कर लिया, उसके बाद इस तरीके से हमें इसका छिलका जो है निकाल लेना है बाहर का। जैसे आप लोग पूरा छिलका निकाल लेंगे ना, उसके बाद आप लोगों को आगे करना क्या है, आप लोगों को फिर उसके बाद दो से तीन बार इसे अच्छे से वॉश कर लेना है। फिर उसके बाद ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। जैसे ड्राई हो जाए उसके बाद आप लोगों को लेना है कद्दूकस, ठीक। जैसे आपने कद्दूकस ले लिया, फिर आगे आप लोगों को करना क्या है मैं बताते चलूँ। जैसे कि आप लोग मुझे देख रहे होंगे, इस तरीके से हमें अदरक को कद्दूकस कर लेना है। आप लोगों को मोटे साइड से नहीं करना है, इस बात का ध्यान दें। जिस साइड से कद्दूकस का पतला वाला एरिया होगा उसी साइड से इसे कद्दूकस करना है, क्योंकि हमें ये बारीक सा ही करना है। अगर आप लोग इस, क्योंकि हमें इसका जूस निकालना है, तो अगर आप मोटे साइड से करेंगे ये मोटा मोटा निकलेगा तो इसका जूस नहीं निकल पाएगा। जूस निकालने में निकलने में मतलब प्रॉब्लम करेगा, तो इसलिए इसे पतले साइड से ही करें, तो क्योंकि इसका आसानी से जूस निकाल पाए। तो इस तरीके से हमें क्या करना है, कम से कम एक चम्मच इसका जूस निकले इतनी क्वांटिटी में लेना है अदरक। तो आप लोग देख सकते हैं आसानी से जो मैंने निकाल रखा है इसका एक मतलब एक चम्मच जूस जो है निकल जाएगा, ठीक। तो उसके बाद आप लोगों को करना क्या है, जैसे आप लोगों ने कद्दूकस कर लिया, आगे मैं आप लोगों को बताते चलूँ, हमें लेना है एक खाली बाउल, ठीक। खाली बाउल लेने के बाद आप लोगों को करना क्या है, जैसे आप लोगों ने खाली बाउल ले लिया, फिर हमें लेनी है एक छन्नी।
ठीक, जैसे आपने ले लिया छन्नी, तो फिर जो हमने कद्दूकस किया हुआ है सारा हमें छन्नी में इस तरीके से ऐड कर लेना है। आप लोग देख रहे होंगे सेम आप लोगों को भी ऐसे ही करना है। जैसे आप लोगों ने ऐड कर लिया, फिर चम्मच की मदद से इस तरीके से इसको धीरे धीरे हमें दबाते रहना है, इसका जूस आसानी से निकल जाएगा। आप लोग देख रहे होंगे सेम आप लोगों को भी ऐसे ही करना है, तो इसका जूस जो है आसानी से निकल जाएगा। ठीक, तो आप लोगों के दिमाग में ये चीज़ आ रही होगी कि जूस तो निकाल लिया है, अदरक बचा हुआ अदरक का आप करना क्या है। तो बचा हुआ अदरक आप लोगों को फेंकना नहीं है, इसका भी इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं। आप इसका इस्तेमाल चाय में कर सकते हैं, आप चाहो तो दाल में कर सकते हैं। तो ब-, जो बचा हुआ अदरक है उसका चाय या दाल में आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक, तो आगे आप लोगों को करना क्या है, जैसे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से इसका जूस आसानी से निकल जाएगा। तो कम से कम एक चम्मच या एक चम्मच से थोड़ा कम भी होगा तो चल जाएगा। ठीक, तो जो अदरक सॉरी जो अदरक का जूस होता है ना, थोड़ा सा इसका टेस्ट अलग होता है, तो बच्चे इसे आसानी से नहीं पीते हैं। तो हमें इसके लिए करना क्या है, इसका टेस्ट चेंज करने के लिए थोड़ा सा इसमें हमें लेना है हनी। ठीक, तो आप लोग हनी लें। हनी आपको कितना ऐड करना है वो मैं आप लोगों को बताते चलूँ। जैसे कि आप लोगों ने हनी ले लिया, तो हनी आपको ज़्यादा ऐड नहीं करना है, कम से कम पाँच या चार बूंदें, या आप लोग चाहो तो ज़्यादा से ज़्यादा छः बूंदें, उससे ज़्यादा आप लोग ऐड ना करें, चार पाँच छः। ठीक, छः लास्ट अगर आप सबसे ज़्यादा करना चाहते हैं तो छः बूंदें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आप लोगों ने हनी ले लिया, उसके बाद क्या करना है, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, दोनों को अच्छे से मिक्स, दोनों मतलब अच्छे से मिक्स होंगे तो इसका टेस्ट थोड़ा अलग होगा, अच्छा अच्छा टेस्ट होगा, तो बच्चे इसे आसानी से पी लेंगे। ठीक, तो आप लोग इस तरीके से अच्छे से इसे मिक्स कर लें। तो इस तरीके से आप लोग घरेलू जो ये होते हैं ना, घरेलू उपाय इलाज जो होते हैं, अगर बच्चा बार बार उल्टी करता है तो आप लोग इन चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा करें बच्चों पे, तो क्या होगा ना, कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती है। घर की बनी चीज़ें नेचुरल चीज़ें होती है घर की, तो इससे क्या होता है बच्चों को कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगा, कोई नुकसान नहीं होगा और बच्चे आसानी से ठीक भी हो सकते हैं। अगर आप लोग बच्चे दवाई तो पीते ही नहीं है, वैसे भी अगर दवाई खिलाओगे तो कभी कभार दवाई से साइड इफेक्ट पड़ सकता है। तो क्या होता है, घर की चीज़ें जो होती हैं नेचुरल होते हैं, इससे कुछ भी नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। अगर बच्चा बहुत छोटा है, एक महीने का है, तो इसे इतना सा पिलाइए। अगर थोड़ा बच्चा बड़ा है, एक दो साल का है, तो एक चम्मच भर के पिला लीजिए, बच्चा तुरंत उल्टी करना बंद कर देगा। आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा।
सो फ्रेंड्स, सब कुछ मैंने आप लोगों को डिटेल में बता दिया है कैसे आप लोगों को क्या करना है। आपको सेम ऐसे ही करना है, तुरंत बच्चा उल्टी करना बंद कर देगा, तुरंत बच्चे को आराम मिल जाएगा। तो आप लोग नेचुरल चीजें जितना हो सकते हैं, घरेलू उपाय जो हो सकते हैं बच्चों के लिए वही इस्तेमाल करें, वही सबसे बेस्ट बच्चों के लिए रहते हैं। चीजों का इस्तेमाल ज्यादा करें बच्चों पे। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही हो, आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल रही हो तो प्लीज एक लाइक कर देना। फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि मैं कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोग देख पाए। आज के लिए इतना ही, मैं मिलती हूँ अपने अच्छे से न्यू वीडियो के साथ। Thank you so much, bye bye, lots of love.